हेलो दोस्तों, आज हम लोग लोकोमोटिव में जो रूप रहता है उसमें लगा हुआ है roof Bar कितना रहता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, जान लेंगे, क्योंकि हमारा ये roof Bar एग्जाम में पूछता है। तो पहले हमारा लोको का नाम वो लिख लेते हैं। तो पहले जो लोको है ये डब्ल्यू ए जी फाइव, बाद में डब्ल्यू ए जी सेवन, इस तरफ दो लिख लिया। उसके बाद इस तरफ लिखेंगे W A P one and W A P four, यानी इस तरफ लिखेंगे W A G nine, W A P five and W A P seven. ठीक है, ये हमारा टोटल लोकोमोटिव हो गया। तो इसमें हमारा कितना roof Bar ऊपर में लगा हुआ है ये हम लोग देखेंगे। तो पहले ये दो locomotive W A G five and W A G seven में देखिए, इसमें हमारा six plus two roof bar है। तो ये जो टू है ये क्या है, फिक्स जो हमारा H P T one and H P T two दोनों तरफ रहता है, ये हो गया दो एंड बीच में ये सिक्स रहेगा। ठीक है, इसमें आइए W A P one and W A P four में, इसमें फोर प्लस टू रहता है। ये टू क्या हो गया, H P T one and H P T two and बीच में फोर रहेगा। ठीक है, एंड इस तरफ आइए W A G nine, W A P five and W A P seven में हमारा वन प्लस टू रहता है। ठीक है, तो टू हो गया हमारा H P T one, H P T two and बीच में एक ही रहेगा, जिसको हम लोग मिडिल roof Bar बोलते हैं। ठीक है, तो ये हमारा roof Bar रहेगा। तो हमारा क्या हुआ, W G five and seven में टोटल हमारा एट roof Bar रहेगा। W A P one and W A P four में हमारा टोटल सिक्स roof Bar रहेगा and W A G nine, W A P five and W A P seven में हमारा टोटल थ्री roof Bar रहेगा। ठीक है, तो हम लोग आज इस वीडियो से कितना roof Bar रहता है ये इसका कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा आप लोग का और जान लिया होगा कितना roof Bar रहता है। तो इस वीडियो आप लोग का अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट कोई वीडियो में।